Team India ने ICC Test team ranking में शीर्ष स्थान पर वापसी की है। सीरीज में उनके शानदार प्रदर्शन ने उन्हें Australia से आगे निकलने में मदद की है। टीम के अब टेस्ट रैंकिंग तालिका में 122 रेटिंग अंक हैं। भारत को England के खिलाफ टेस्ट सीरीज में चार से एक की जीत से फायदा हुआ है। इस जीत के साथ ही रोहित शर्मा की टीम ICC Test ranking में पहले स्थान पर पहुंच गई है। वह टी ट्वेंटी और वनडे में पहले ही शीर्ष पर था। इस तरह भारत एक ही समय में तीनों फॉर्मेट में नंबर एक बन गया है। इससे पहले दिसंबर में भी Team India ने ऐसा किया था और तीनों प्रारूप में नंबर एक बनी थी। तब टेस्ट और टी ट्वेंटी में भारतीय टीम पहले से नंबर एक थी और दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ वनडे सीरीज में दो से एक से जीत के बाद आईसीसी रैंकिंग में वनडे में भी पहला स्थान हासिल किया था। हालांकि वनडे सीरीज के तुरंत बाद दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज एक से एक से ड्रॉ रहने के बाद भारत को टेस्ट में अपना पहला स्थान गंवाना पड़ा था। Australia नंबर एक टीम बन गई थी। अब England के खिलाफ विशाखापत्तनम, राजकोट, रांची और धर्मशाला टेस्ट में जीत के बाद Team India एक बार फिर टेस्ट में नंबर एक टीम बन गई। भारत ने तीनों प्रारूप में बादशाहत कायम रखा है। आईसीसी ने अपडेट देते हुए रविवार को बताया, हैदराबाद में पहला टेस्ट 28 रन के करीबी अंतर से हारने के बाद भारत ने शानदार वापसी करते हुए England के खिलाफ बाकी बचे चार टेस्ट मैच जीते। विजाग, राजकोट, रांची और अब धर्मशाला में जीत से टीम ने ICC Test team ranking में शीर्ष स्थान पर वापसी की है। सीरीज में उनके शानदार प्रदर्शन ने उन्हें Australia से आगे निकलने में मदद की है। टीम के अब टेस्ट रैंकिंग तालिका में 122 रेटिंग अंक हैं। Australia 117 रेटिंग अंकों के साथ दूसरे स्थान पर है, जबकि England 111 रेटिंग अंकों के साथ तीसरे स्थान पर है। क्राइस्टचर्च में न्यूजीलैंड Australia के बीच खेले जा रहे टेस्ट के परिणाम से अब कोई फर्क नहीं पड़ेगा और भारत टेस्ट में नंबर एक बना रहेगा। आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 विजेता Australia न्यूजीलैंड के खिलाफ दो मैचों की टेस्ट सीरीज में एक से शून्य से आगे है। टेस्ट में नंबर एक होने के साथ ही भारत अब तीनों प्रारूपों में रैंकिंग के शिखर पर पहुंच गया है। वनडे रैंकिंग में उनके 121 रेटिंग अंक हैं, जिसमें Australia 118 रेटिंग अंकों के साथ दूसरे स्थान पर है। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में भारत के दो सौ छियासठ रेटिंग अंक हैं, जिसमें England दो दूसरे स्थान पर है। इससे पहले भारत दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ एक से एक से टेस्ट सीरीज ड्रॉ करने के बाद टेस्ट टीम रैंकिंग में दूसरे स्थान पर खिसक गया था। Australia ने पाकिस्तान के खिलाफ घरेलू सरजमी पर तीन टेस्ट मैचों की सीरीज में क्लीन स्वीप करने के बाद टेस्ट रैंकिंग में भारत को पीछे छोड़ दिया था। अब वापस से Team India शीर्ष पर पहुंच गई है। भारत आईसीसी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप स्टैंडिंग तालिका में भी अड़सठ दशमलव पाँच एक अंकों के प्रतिशत के साथ शीर्ष पर है।